Sitamarhi आसानी से चला जाएगा, Hajipur खतरे के निशान पर रहेगा, बिल्कुल। Saran भी खतरे के निशान पर रहेगा, Madhubani आसानी से जाएगा, मुजफ्फरपुर खतरे के निशान पर जाएगा। अगर इस बार राजीव प्रताप Rudy सांसद बन जाते हैं तो फिर राजीव प्रताप Rudy को कोई चुनाव नहीं हरा सकता है। अब वोट प्रतिशत कम हुआ तो Chirag पासवान के लिए मुसीबत। मुजफ्फरपुर लोकसभा सीट बहुत बहुत टक्कर, बहुत फाइट, जबरदस्त फाइट। ये सीट आपको रडार पे है, ये सीट कभी भी शिवचंद्र राम के खा, खाते में जा सकता है, रडार पे है एकदम। राजपूत भूमिहार ब्राह्मण में रोहिणी आचार्य ने टूट कर दी और एक सहानुभूति वोट है। निषाद का टिकट काटा गया, नाराजगी थी, इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर लिया। मुजफ्फरपुर में चले जाइए, सबसे ज्यादा मल्लाहों की संख्या है और अब मल्लाह जो है वो मुकेश सहनी को अपना नेता मान चुका है। आपने देखा ना राजीव प्रताप Rudy का कितना विरोध हो रहा था। राजीव प्रताप Rudy ने क्या किया, एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ।
बात पांचवें चरण के लोकसभा की सीटों पर करेंगे, जिन सीटों पर मतदान संपन्न हो चुके हैं सभी सीटों पर। और ऐसे में शशांक पांडे जो लगातार हमारे सहयोगी हैं, वो अलग अलग सीटों पर भ्रमण कर रहे थे। क्या स्थिति है Hajipur लोकसभा सीट की, क्या स्थिति है Saran लोकसभा सीट की, जिस पर लालू प्रसाद यादव की लाडली बेटी रोहिणी आचार्य चुनाव लड़ी हैं। क्या चल रहा है पांचवें चरण की लोकसभा की सीटों पर, क्या स्थिति अब तक बनी हुई है?
देखिए, सबसे पहली बात कि पांचवें चरण की पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे चरण की हमने चर्चा की और सटीक जानकारी, कोई हवा हवाई बातें नहीं, एसी के कमरे में बैठकर कोई ये तैयार नहीं हुआ है। धूप में अपने शरीर को जलाकर, धूप में घूमकर, जनता के बीच बैठकर, पिछले कुछ दिनों से हम इस ऑफिस कमरे में नहीं बैठे थे, हम लोग घूम रहे थे क्षेत्र में और घूमकर हमने सर्वे तैयार किया, काम भी कर रहे थे, एक सर्वे रिपोर्ट भी बना रहे थे कि किस तरीके से काम होता था, क्योंकि ये हमारे चैनल के लिए पहला चुनाव था, लोकसभा का चुनाव। तो बात Sitamarhi लोकसभा क्षेत्र की करेंगे। Sitamarhi लोकसभा क्षेत्र में एनडीए के तरफ से दिवेश चंद्र ठाकुर जेडीयू के उम्मीदवार हैं और अर्जुन राय राजद के उम्मीदवार हैं। देखिए, दिवेश चंद्र ठाकुर जिस तरीके से लगातार ये बातें कह रहे थे, कुछ भी हो जाए उम्मीदवार हम रहेंगे, जीतेंगे हम। यहाँ से सुनील कुमार पिंटू थे सांसद, जेडीयू के थे। जब नीतीश कुमार अलग हुए तो सुनील कुमार पिंटू ने बगावत किया और बगावत कर कर वो भारतीय जनता पार्टी को समर्थन देने लगे। हालांकि उन्होंने ज्वाइन नहीं किया था, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन नहीं किया था। सुनील कुमार पिंटू को लगा कि भाजपा अकेले लड़ेगी, नीतीश कुमार अलग लड़ेंगे, परिस्थितियाँ ऐसी होंगी, हमको भाजपा की तरफ से उम्मीदवार बनाया जाएगा, लेकिन उसकी उलट हो गया, परिस्थिति उलट हो गई।
जो परिस्थिति हुई वो ऐसा सोचे नहीं।
वैसा सोचा उन्होंने नहीं था, उन्होंने लगा, उनको लगा कि अब तो नीतीश कुमार इस बार टिक जाएंगे, लेकिन फिर नीतीश कुमार टिके नहीं, पलटी मारिए दिए तुम्हारे, तो फिर सुनील कुमार पिंटू के लिए खतरा हो गया और टिकट कट गया, दिवेश चंद्र ठाकुर को टिकट मिल गया। दिवेश चंद्र ठाकुर और डॉक्टर अर्जुन राय दोनों नए उम्मीदवार।
ये अर्जुन राय विधायक राजद के हैं, इन्होंने अपनी किस्मत आजमानी चाहिए, लेकिन मजबूत नहीं है। Sitamarhi में हम लोग जब गए, मोदी के नाम पर तो वोट मिल ही रहा है, वोट नीतीश कुमार के नाम पे भी मिल रहा है, वोट आपको देवेश चंद्र ठाकुर के नाम पे भी मिल रहा है, और वोट तगड़ा मिल रहा है, कम वोट नहीं मिल रहा, तगड़ा वोट मिल रहा है। Sitamarhi में लड़ाई नहीं है। Sitamarhi में आ, पिछली बार दो ढाई लाख के अंतर से चुनाव मतलब जीते थे सुनील कुमार पिंटू। इस बार देवेश चंद्र ठाकुर उसी के आसपास रहेंगे, उसी के आसपास।
उसी के आसपास।
ये आंकड़ा कम नहीं होगा। Sitamarhi में कोई लड़ाई नहीं है, Sitamarhi में चर्चा ही नहीं हो रही थी। चर्चा Hajipur सबसे हॉट सीट,
Chirag पासवान उस सीट से।
चाचा को धोखा देकर, चाचा को किसी तरीके से धोखा कहें या फिर यूं कहें कि जबरन उस सीट को हथियार Chirag पासवान ने लिया। पिता की विरासत बोल बोल कर उस सीट को हथियाया, जबकि पिता भाई चाचा भी पिता तुल्य ही होते हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने चाचा को उस सीट से साइड किया। चाचा अंत समय तक ये कहते रहे कि मर जाएंगे लेकिन एनडीए से दूर नहीं होंगे, मर जाएंगे Hajipur लोकसभा क्षेत्र को नहीं छोड़ेंगे। छोड़ना पड़ गया, Hajipur से उन्होंने इस सीट को छोड़ दिया। Chirag पासवान लड़े और उनके विरोध में कौन लड़े? शिवचंद्र राम। तो शिवचंद्र राम इसके पहले भी लड़े थे और शिवचंद्र राम लगातार लड़ते हैं। इस बार आप देखिएगा वोट प्रतिशत कम हुआ है Hajipur में। अब वोट प्रतिशत कम हुआ तो Chirag पासवान के लिए मुसीबत है, और Chirag पासवान के अगेंस्ट उनके चाचा भी लगे हुए थे, पर्दे के पीछे से काम कर रहे हाँ, भीतरघात करने के लिए बैठे हुए थे कि किसी तरीके से Chirag को ये सीट हरा दिया जाए, दावेदारी खत्म हो जाएगी।
भीतर खाने।
होता क्या है कि जब अगर कोई उम्मीदवार किसी सीट से जीत जाता है तो उसकी दावेदारी हो जाती है अगले दो तीन टर्म तक। अब वो भले भाजपा में नहीं होती है, भाजपा में कभी कभी सीटों का अदला बदली हो जाता है, लेकिन इस बार नहीं हुआ है, चौदह में भी नहीं हुआ, उन्नीस में भी नहीं हुआ, इस बार भी नहीं हुआ है। लेकिन Hajipur लोकसभा सीट पशुपति पारस चाहते थे कि उनके पास रहे, लेकिन रहा नहीं, ये सीट चला गया Chirag पासवान के पास। हालांकि Chirag पासवान का ये कहना है कि वोट बहुत ज़्यादा मिल रहा है, लेकिन जिस तरीके से शिवचंद्र राम को पशुपति पारस ने दो लाख वोटों से चुनाव हराया था, दो लाख पाँच हजार वोटों से चुनाव हराया था, वो इस बार नहीं दिखेगा। पचास हजार में पचास हजार वोट से अगर ये हरा देते हैं शिवचंद्र राम को तो बहुत होगा।
कड़ी टक्कर है, जबरदस्त
कड़ी टक्कर। ये सीट आपको रडार पे है, ये सीट कभी भी शिवचंद्र राम के खा, खाते में जा सकता है, रडार पे है एकदम।
इस सीट को आप इस दृष्टि से देखिए कि ना ये एनडीए के पाले में जा रहा है, ना इंडिया गठबंधन के पाले में जा रहा है। लड़ाई इतनी जबरदस्त है यहाँ पर। उसके बाद आते हैं Saran में, मुसीबत है Rudy के लिए, राजीव प्रताप Rudy के लिए इस बार मुसीबत है,
लालू प्रसाद यादव की बेटी है इस सीट से, रोहिणी, पहली बार चुनाव लड़ी,
बिल्कुल मुसीबत है। इसलिए मुसीबत है कि 2014 में राबड़ी देवी को इन्होंने चुनाव हराया, 2019 में चंद्रिका राय को इन्होंने चुनाव हराया, 2019 में चंद्रिका राय को एक लाख अड़तीस हजार छः सौ पंद्रह वोटों से इन्होंने चुनाव हराया। लेकिन इस बार मुसीबत है, मुसीबत इसलिए भी कि यादव गोलबंद हो गया। यादव जिस तरीके से गोलबंद हुआ है कभी नहीं हुआ था। स्वर्ण में टूट हो गई, राजपूत भूमिहार ब्राह्मण में रोहिणी आचार्य ने टूट कर दी। और एक सहानुभूति वोट है, सहानुभूति वोट आप समझ रहे हैं कि उन्होंने पिता को किडनी दिया है, पिता को जीवन दान दिया है,
मतलब राजपूतों को भी उन्होंने तोड़ लिया,
तोड़ लिया है। और ये इसलिए तोड़ा है कि राजीव प्रताप Rudy का एक बयान आपने सुना होगा कि हर घर गैस पाइपलाइन हुआ है। हम लोग गए अमनौर के बगल में, अमनौर उनका अपना गांव है राजीव प्रताप Rudy का, उसके बगल में रसूलपुर है, उसके बाद कई ऐसे गांव हैं जहां पर हम लोग गए, वहां कोई गैस पाइपलाइन नहीं है। बाकायदा हमने वीडियो चलाया, जनता से बातचीत की, उन्होंने कहा कि हाँ गैस पाइपलाइन भइल बा, हमारा गांव से दस गांव दूर बाटे, हमारा गांव नहीं है।
उनके गांव में नहीं,
उनके घर के किचन में हम गए, गैस पाइपलाइन नहीं था। अरे एक घर में नहीं होता है, दो घर में नहीं होता है, तीन घर में नहीं होता है, पूरे गांव में नहीं था, एक गांव में नहीं होता है, दो गांव में नहीं होता है, एक पंचायत में ही नहीं था। तो भाई गैस पाइपलाइन कैसे गया,
मतलब वहां पहुंचा ही नहीं।
पहुंचा ही नहीं। और उसके बाद राजीव प्रताप Rudy को लेकर एक और लोगों में नाराजगी थी कि जब कोरोना काल चल रहा था तो पप्पू यादव ने इस बात का खुलासा किया था, राजीव प्रताप Rudy एम्बुलेंस अपने दरवाजे पर लगाए हुए थे। जब लोग मर रहे थे एम्बुलेंस के बिना, ऑक्सीजन के बिना, तो राजीव प्रताप Rudy के दरवाजे पर कई एम्बुलेंस खड़ी थी, सड़ रही थी। फिर उसके बाद राजीव प्रताप Rudy के संसदीय क्षेत्र में उनके द्वारा जो एम्बुलेंस चलाई जाती है उसमें दारू ढोने का वीडियो आया, उसमें बालू ढोने का वीडियो आया। तो लोगों में नाराजगी है कि जब हमारे घर के को, का कोई सदस्य मर रहा था तो एम्बुलेंस आपके दरवाजे पर खड़ी थी। तो इस बात नाराजगी है, जनता को याद है, जनता भूलती नहीं है।
इस बात की नाराजगी सब ये याद है जनता को।
आप सोचते हैं कि आप जीत कर चले जाइएगा, काम नहीं करिएगा, जनता भूल जाएगी। आपने देखा ना राजीव प्रताप Rudy का कितना विरोध हो रहा था। राजीव प्रताप Rudy ने क्या किया, एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि आपके घर में गैस पाइपलाइन है, आप एसी में सोते हैं, आपके घर में पंखा चलता है, चलने के लिए सड़क है, ये ऐसे थोड़े आता है, काम करते हैं तो आता है। तो फिर उस व्यक्ति ने कहा कि मूलभूत सुविधाएं नहीं है, तो उन्होंने कहा मूलभूत सुविधाएं थी भी नहीं। अरे ऐसे बात करिएगा जनता से।
जो आपका मतलब वोट दे रहा है, आशीर्वाद दे रहा है।
वोट देता है वही, बिल्कुल। तो ऐसे नहीं ना बात करिएगा।
हाँ।
इस बार संकट है इनके लिए, और इस बार अगर निकाल लिए ये तो समझिए कि फिर इनको राजीव प्रताप Rudy को कोई हराने वाला पैदा नहीं हुआ। अगर इस बार राजीव प्रताप Rudy सांसद बन जाते हैं तो फिर राजीव प्रताप Rudy को कोई चुनाव नहीं हरा सकता है। अब आते हैं Madhubani में। Madhubani में ये सीट मतलब आसानी से निकलेगा। यहाँ पर भाजपा के अशोक यादव हैं, उसके बाद अली अशरफ फातमी हैं राजद की तरफ से। तो और Madhubani में अगर पिछली बार देखा जाए तो ऐतिहासिक जीत हुई थी। जानते हैं क्यों?
क्यों?
क्योंकि मुकेश सहनी का उम्मीदवार था वहाँ से। वीआईपी को देख लीजिए कि कितना मतलब उनका वोट प्रतिशत है। अब इस बात से आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि झंझारपुर में इनका क्या दशा होगा, हाँ, उनका गोपालगंज में क्या दशा होगा। चार लाख चौवन हजार नौ सौ चालीस वोटों से पिछली बार अशोक यादव की जीत हुई थी, भाजपा की जीत हुई थी, वीआईपी सामने थी, जीत हुई थी। इस बार भी आसानी से ये सीट निकलेगा। यादव को इन्होंने तोड़ लिया है, अपने तरफ कर लिया है, क्योंकि खुद यादव हैं। उसके बाद मुसलमान थोड़े बहुत नाराज थे सीमान की वजह से, और यादव कुछ नाराज थे पप्पू यादव की वजह से। तो इस इन सब चीज़ों की वजह से यहाँ पर अली अशरफ फातमी को वोट नहीं मिला है। अब आते हैं मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर लोकसभा सीट बहुत बहुत टक्कर, बहुत फाइट, जबरदस्त फाइट। अब राजभूषण चौधरी को आप देख रहे हैं कि भाजपा के उम्मीदवार है तो मोदी के नाम पर इनको वोट मिल जाएगा, लेकिन आप अजय निषाद को भी देखिए। अजय निषाद भारतीय जनता पार्टी के सांसद थे, बिल्कुल 2014-2019 में चुनाव जीते हैं।
कैंडिडेट मतलब पहले वही थे,
अजय निषाद के पिता वहां से सांसद थे और अजय निषाद को टिकट, मतलब अजय निषाद का टिकट काटा गया, नाराजगी थी, इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर लिया। पिछली बार 2019 में चार लाख चार लाख वोट से जीतना आसान नहीं होता है। आप किस किस को टिकट दिए हैं? आपने उन लोगों का टिकट नहीं काटा जो सत्रह सौ, जो चौदह हजार, चौदह हजार से ना जीते हैं रामकृपाल यादव, जो चार लाख से जीता आप उसका टिकट काट दिए। नाराजगी थी लोगों में और बिल्कुल दिखी है।
वो नाराजगी दिखी है वोटिंग
और राजभूषण चौधरी को लेकर एक और बातें थी कि वो ये बाहरी का टैग लग गया था भैया आप है कौन, घर बना लीजिए, कुछ कर लीजिए, ठीक है। और राजभूषण चौधरी को लेकर तरह तरह की बातें सामने आ रही है। और एक और बात है, राजभूषण चौधरी वीआईपी में थे, वीआईपी से ये ट्रांसफ़र हुए हैं भाजपा में, तो आज भी आज के समय में आप मुजफ्फरपुर में चले जाइए, सबसे ज़्यादा मल्लाहों की संख्या है और अब मल्लाह जो है वो मुकेश सहनी को अपना नेता मान चुका है।
भाजपा में।
तो थोड़ी बहुत यहाँ पर लड़ाई जो है वो देखने को मिल रही है और ये लड़ाई राजभूषण चौधरी और इसमें अजय निषाद में इस तरह से होगी कि आप देखिएगा कि बहुत कम मार्जिन रहेगा, बहुत कम, पच्चीस हजार, पचास हजार यही मार्जिन रहेगा, ज़्यादा मार्जिन से चुनाव पचास, पच्चीस से पचास इसी बीच रहेगा।
पच्चीस या पचास,
अब आते हैं कि Sitamarhi, Hajipur, Saran और Madhubani और मुजफ्फरपुर में कौन सी सीटें एनडीए के पाले में जाएंगी और कौन सी इंडिया गठबंधन और कौन खतरे के निशान पर रहेगा। Sitamarhi आसानी से चला जाएगा, Hajipur खतरे के निशान पर रहेगा, बिल्कुल, Saran भी खतरे के निशान पर रहेगा, Madhubani आसानी से जाएगा, मुजफ्फरपुर खतरे के निशान पर जाएगा रहेगा।
Chirag पासवान।
यानी कि पांच में से दो एनडीए को जा रहा है, तीन खतरे के निशान पर रहेगा, वो किधर भी जा सकता है। अब ये तो रिजल्ट आएगा तब पता चलेगा। अब इतने मतलब डोर टू डोर हमने लोगों से बातचीत की है, लेकिन रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि जीतता कौन है। लेकिन तीन सीटें खतरे की घंटी उन सीटों की बज रही है कि भाई कभी भी कुछ भी हो सकता है, या तो एनडीए या तो इंडिया।
तो चलिए, चिराग पासवान की सीट खतरे की घंटी है, राजीव प्रताप Rudy की जो सीट है Saran, उस पर भी खतरे की घंटी। अगर इस बार वो जीत जाते हैं तो फिर आगे कोई हराने वाला नहीं होगा। तमाम जो बातें हैं वह शशांक पांडे कहते नजर आ रहे हैं। चूंकि शशांक पांडे अलग अलग सीटों पर भ्रमण कर रहे थे, चाहे वो Saran हो, Hajipur हो, मुजफ्फरपुर सीट हो, Sitamarhi सीट हो, सब जगह घूमे हैं, सब जगह पर जा जाकर लोगों से बातचीत किया और देखिए जो परिणाम है वह इंडिया टॉप का एग्जिट पोल आपके सामने रखा जा चुका है। और ऐसे में देखिए आगे क्या कुछ निकलकर सामने आता है। तब तक के तमाम अपडेट को देखते रहने के लिए।